हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Exam Express में। तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? सारे अच्छे हैं, सारे बढ़िया हैं, मस्त हैं। कैसी चल रही है आप लोग की प्रिपरेशन फ्रेंड्स? अच्छी चल रही है ना? बिल्कुल फ्रेंड्स अच्छी चलती रहनी चाहिए, ठीक है। और फ्रेंड्स एग्ज़ाम वगैरह का ठीक है डेट आ ही चुका है, ओके ठीक है, एग्ज़ाम होगा आपका, ओके फ्रेंड्स। जो भी एग्ज़ाम आपके पोस्टपोन हो गए थे वो भी बहुत जल्दी होंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स प्रिपरेशन में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, ओके ओके। तो फ्रेंड्स मेरा नाम है विक्रम और मैं आप लोग को यहाँ पे डेली GK&GS की प्रैक्टिस करवाता हूँ, ठीक है। हम लोग डेली कितने क्वेश्चन करते हैं? 25 क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। आप लोगों में से कुछ लोगों का ये था कि सर 40 क्वेश्चन करवाइए, जल्द करवाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। कुछ लोगों का यह था कि सर कुछ ट्रिक वगैरह बताएं फ्रेंड्स, वो सब भी करवाएंगे, ठीक है। पहले एक बार प्रैक्टिस सेशन पूरा एक अच्छा तरीके से हो जाए, उसके बाद से फ्रेंड्स GK&GS का भी आप लोग के लिए क्लास जरूर करवाया जाएगा, ओके ठीक है फ्रेंड्स। तो जो लोग नए फ्रेंड्स सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, ठीक है, ताकि आपको समय समय पर क्लासेस की नोटिफिकेशन वगैरह मिलती रहे, ओके फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करें। एक बार फ्रेंड्स क्लास को शेयर कर दीजिए फटाक से, जल्दी शेयर कर दीजिए आप लोग, जाइए एक बार जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए, जल्दी आ जाइए, ओके। चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स, ओके। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन क्या है? पौधों के बीज में भ्रूण होता है जो उचित परिस्थितियों में अंकुरित हो, हो जाता है। इस प्रक्रिया को इनमें से किसके रूप में जाना जाता है? In a plant the seeds the seed contains the embryo which develops into a seedling under appropriate conditions. This process is known as germination, cross pollination, pollination, transpiration. बताइए फ्रेंड्स, अंकुरन, परपरागण, परागण, वाष्पोत्सर्जन। ओके चलिए फ्रेंड्स जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही है, जिन लोगों का आंसर आ रहा है ऑप्शन वन, जिन लोगों का आ रहा है आंसर ऑप्शन वन, आप लोग हैं बिल्कुल करेक्ट। इसको क्या बोलते हैं? जर्मिनेशन। क्या बोलते हैं इसको? अंकुरन बोलते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए पॉलिनेशन आपको पता ही है ना, मेल फीमेल से सॉरी मेल पौधों से फीमेल पौधों में जो आ, मतलब ये जो अंकुर पॉलिनेशन जो होता है फ्रेंड्स, उससे जो है तो होता है क्या होता है, दूसरे जो फूल जो वगैरह सब जो होता है ना, आपको पता है ये बात, बहुत तरीके से होता है पॉलिनेशन, इंसेक्ट के द्वारा होता है, एयर के द्वारा होता है, ठीक है। मेल फीमेल मतलब जो पौधे होते हैं प्लांट में जो होते हैं गैमिट होता है, उसको पॉलिनेशन बोलते हैं, ठीक है। पॉलिनेशन एक प्रोसेस है उसमें, ओके, इस बात को याद रखिए, ओके फ्रेंड्स। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, 2019 में जलवायु संबंधी कार्यवाही और आपदा तैयारियों पर आधारित पांचवां एबीयू मीडिया शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? Where was the fifth ABU media summit on climate action and disaster prepare preparedness held in 2019? Nepal, Bhutan, China, India.
जल्दी बताइए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा, फटाक से बताइए। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका, जिन लोगों का आया ऑप्शन ए, आप हैं करेक्ट। कहाँ? नेपाल में। कहाँ पे फ्रेंड्स? नेपाल में हुआ था, ठीक है। अब देखिए इसकी स्थापना कब हुई थी? तो फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 1964 में। नेपाल की राजधानी कहाँ है फ्रेंड्स? काठमांडू। कहाँ पे है? काठमांडू। नेपाली का करेंसी क्या है? नेपाली रुपया। ओके फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, जब लोगों को बजट के माध्यम से वित्त पोषित किया जाता है और सार्वजनिक वस्तुओं को किसी भी प्रत्यक्ष भुगतान से मुक्त उपलब्ध कराया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? बताइए। When people are financed through the budget and a public good is made available free of any direct payment, it is referred, referred to as public production, allocation function, public provision, stabilization. सार्वजनिक उत्पादन, आवंटन कार्य, सार्वजनिक व्यवस्था, स्थिरीकरण। जल्दी बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका आंसर, फटाफट बताना है आंसर आपको, जल्दी से बताना है। बताइए क्या होगा इसका आंसर, क्या बोलते हैं, क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इसको कहा जाता है पब्लिक प्रोविजन। क्या कहा जाता है? पब्लिक प्रोविजन, ठीक है। जिनका आंसर आया ऑप्शन सी, आप हैं बिल्कुल करेक्ट, ठीक है फ्रेंड्स, समझ में आया। आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। पाकिस्तान निम्नलिखित में से किसने पाकिस्तान के गठन की मांग का विरोध किया था? Who among the following resisted the demand of, of the formation of Pakistan? Maulana Ashraf Ali Thanvi, Mohammad Iqbal, Khan Abdul Ghaffar Khan, Mohammad Ali Jinnah. बताइए किन्होंने मना किया था फ्रेंड्स, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, बताइए किन्होंने, जल्दी से बताइए। तो फ्रेंड्स उनका नाम क्या था? उनका नाम था, बिल्कुल देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिए इसके बहुत सारा क्वेश्चन, उनका नाम था खान अब्दुल गफ्फार खान, खान अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है फ्रेंड्स, इनका नाम था। ओके, अब देखिए इनको बहुत सारे नाम से जाना था, ठीक है। इनको फ्रंटियर गांधी भी बोला जाता है, सीमांत गांधी बोला जाता है, इनको बादशाह खान से भी बोला जाता है, ठीक है। अब देखिए ये भी एक आंदोलन की शुरुआत किए थे कब? उन्नीस सौ उनतीस में। उन्नीस सौ उनतीस में ये भी एक आंदोलन की शुरुआत किए थे, वो था आपका खिदमतगार आंदोलन, ठीक है, खिदमतगार आंदोलन, ठीक है। तो आप फ्रेंड्स सबको याद रखिएगा, सीमांत गांधी भी इनको कहा जाता है, बाचा खान भी इनको कहा जाता है, बादशाह खान भी इनको कहा जाता है, ये सब नाम लेकर आपको क्वेश्चंस पूछा जाता है, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। मोहम्मद इकबाल के बारे में फ्रेंड्स, इकबाल सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम्म, ये इन्होंने लिखा था। मोहम्मद अली जिन्ना आपको पता ही है, पाकिस्तान तो पता ही है आपको है, जैसे हमारे लिए महात्मा गांधी हैं वैसे पाकिस्तान के लिए मोहम्मद अली जिन्ना। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, हाँ, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसका तीसरे पद के साथ वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले पद से है। अब कुछ बोलेंगे सर ये क्यों ले लिए, क्योंकि फ्रेंड्स ये स्टेट है, ये RESONING में भी काउंट होता है और ये GK&GS में भी काउंट होता है। बताइए, Haryana चंडीगढ़, तो पंजाब क्या है इसमें से? पटियाला, लुधियाना, अमृतसर, चंडीगढ़।
फटाक से बताइए इसका आंसर। इसका आंसर जल्दी से आना चाहिए आपको, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जिन लोगों का आंसर आया ऑप्शन डी, आप हैं बिल्कुल करेक्ट। क्यों सर डी ही क्यों होगा? क्योंकि Haryana की कैपिटल है चंडीगढ़, ठीक है, तो इसलिए पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़ है, ठीक है। पंजाब का भी कैपिटल क्या है फ्रेंड्स? चंडीगढ़ है। ओके, याद रहेगा ये बात। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के नवीनतम परमाणु ऊर्जा संयंत्रों में से एक है? तारापुर, कुंडलकुलम, कलपक्कम, नौरेरा, नौरौरा। बताइए फ्रेंड्स कौन है, जल्दी से बताइए फ्रेंड्स। देखिए इसमें से फ्रेंड्स आपको जितना भी इसमें से ऑप्शन दिया गया है, जिसमें इसमें से आपको जितना भी ऑप्शन दिया गया है ना फ्रेंड्स, वो जो है उसमें आपका क्या है, कुंडक कुंडन कुडनकुलम, सॉरी कुडनकुलम जो है फ्रेंड्स ये जो है आपके नवीनतम है, ठीक है। कुडनकुलम जो है आपके नवीनतम है। तारापुर कहाँ है? महाराष्ट्र में है फ्रेंड्स, ठीक है। कलपक्कम कहाँ है? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। कुडन, कुडनकुलम है, ठीक है फ्रेंड्स। इसको किसके, किसके मतलब क्या बोलते हो इसको, मतलब किसके हेल्प से, किस कंट्री के हेल्प से इसको बनाया गया वो बताइए, किस कंट्री के हेल्प से इसको बनाया गया? तो फ्रेंड्स इसको बनाया गया रसिया के हेल्प से। किसके हेल्प से? रसिया के हेल्प से, ठीक है फ्रेंड्स, रसिया के हेल्प से, ओके। और ये है कहाँ पे फ्रेंड्स? तो ये तमिलनाडु के तिरुनेलवेली जिला में है, ठीक है फ्रेंड्स। 2014 से इसका कार्यक्रम स्टार्ट में, 2014 से इसको जो है व्यावसायिक तौर पे इसको यूज करना जो है फ्रेंड्स, इसका परिचालन शुरू हो गया, ठीक है। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, किस पीढ़ी के कंप्यूटर भारी वैक्यूम ट्यूब आधारित और महंगे थे? In which generation was computer bulky vacuum based and costly? Fourth generation, fifth generation, first generation, third generation. जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स क्या होगा इसका आंसर, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, फर्स्ट जनरेशन का, ठीक है। फर्स्ट जनरेशन का जो कंप्यूटर था फ्रेंड्स वो क्या था? वैक्यूम से था और बहुत भारी भी था और महंगा भी था, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, महंगा भी था। इसके स्टोरेज के लिए फ्रेंड्स मैग्नेटिक ड्रम का यूज किया जाता था, ठीक है, फर्स्ट पीढ़ी के कंप्यूटर के लिए, ओके, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए दूसरे में क्या शुरू किया, दूसरे कंप्यूटर में क्या चीज़ का उपयोग किया जाने लगा। अच्छा ये कब शुरू हुआ था? 1940 से, ठीक है, 1940 से 1956 तक जो फ्रेंड्स फर्स्ट जनरेशन था, ठीक है। 1956 से तिरसठ तक जो है फ्रेंड्स, 1956 से तिरसठ तक आप सेकंड जनरेशन आए। जो सेकंड जनरेशन में क्या यूज होने लगा, जल्दी बताइए क्या यूज होने लगा? ट्रांजिस्टर का यूज, यूज करने लगता, ठीक है फ्रेंड्स। और तीसरी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी जो है फ्रेंड्स वो उन्नीस सौ तिरसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर तक, ठीक है, उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर तक, ठीक है फ्रेंड्स, यूज होने लगा। समझ में आया ये बात? फादर ऑफ कंप्यूटर किसको बोलते हैं, कमेंट में जरूर बताइएगा। ओके चलिए आगे बढ़ें। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। इनमें से किस रेशेदार फसल फाइबर क्रॉप्स का प्रयोग मोटे कपड़े, बैग, थैले और सजावटी सामान बनाने के लिए किया जाता है? हेम्प, हुपवाइन, जूट, कपास। बताइए फ्रेंड्स, आंसर दे दीजिए इसका। अरे ये तो आप लोग फटाक से बता दीजिएगा, जल्दी से बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका आंसर। बिल्कुल सही, जिन लोगों का आंसर है ऑप्शन सी आप हैं बिल्कुल करेक्ट। और एक बात और याद रखिए, जूट तो इसका करेक्ट आंसर है ही। जूट के उत्पादन में इंडिया कितने नंबर पे है? नंबर वन पे। ओके बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित है, वो बताइए। Article one forty, one four three, article one four eight, article one nine five, article one five five. राज्यपाल से आर्टिकल 155, जिन लोगों का आंसर है ऑप्शन डी आप हैं बिल्कुल करेक्ट। आर्टिकल 155 जो फ्रेंड्स किससे संबंधित है? राज्यपाल से संबंधित है। ठीक है, राज्यपाल से संबंधित है। ओके फ्रेंड्स, ठीक है, याद रहेगा आपको ये बात। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका नेक्स्ट। एमनेस्टी इंटरनेशनल नामक संस्थान, नामक संगठन इनमें से किसकी सुरक्षा पर केंद्रित है? Amnesty International is organisation focused on protection of environment, human rights, endangered species, malnutrition of children. जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या हो जाएगा, फटाक से बताइए किस पे है। तो फ्रेंड्स ये है आपका ह्यूमन राइट्स पे, किस पे? मानवाधिकार पे। ऑप्शन नंबर बी जिनका है बिल्कुल करेक्ट। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? लंदन में है। कहाँ पे है? लंदन में। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1961 में, याद रहना चाहिए। ठीक है, स्थापना 1961 में, हेडक्वार्टर कहाँ है? लंदन में। और किस किसके पे उसके किसका प्रोटेक्शन करता है? ह्यूमन राइट्स का। ठीक है, चलिए, कौन सा आंदोलन शांति की दृष्टि से नकारात्मक था किंतु प्रभाव की दृष्टि से पर्याप्त सकारात्मक था? बताइए। Which movement was negative enough to be peaceful but positive enough to be effective? कौन सा था? Khilafat movement, Swadeshi movement, non cooperation movement, quit India movement. जल्दी से बताइए फ्रेंड्स कौन सा था, बताइए बताइए कौन सा था, फटाक से बताइए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, कौन सा? नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। ठीक है, non cooperation movement. Okay friends, अब देखिए स्वदेशी आंदोलन जो है फ्रेंड्स ये कब हुआ था? 1905 में।
खिलाफत 1919 में, 1920, 1920 में ही इसका शुरुआत हो गया था, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए याद रहेगा आपको। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। For which book Arundhati Roy was conferred which, uh, with the Booker Prize? Arundhati Roy को किस पुस्तक के लिए बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया? जल्दी बताइए friends. Power politics, the cost of living, an ordinary person's guide to empire, the God of small things. जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स इसका आंसर, जल्दी से बता दीजिए क्या होगा इसका आंसर, फटाक से बता दीजिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। जल्दी कीजिए, जल्दी कीजिए फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या हो जाएगा, फटाक से बताइए क्या हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। पढ़िएगा, बुक बहुत अच्छा है, ठीक है, बुक बहुत अच्छा है, ठीक है, मेरे पास ये बुक है। कब फ्रेंड्स इनको कब दिया गया था इसके लिए बुकर प्राइज? नाइनटीन, नाइनटीन नाइन्टी सेवन में। ओके फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फटाक से। चलिए, सौभाग्य योजना केंद्र सरकार के किस मंत्रालय के नियंत्रण, नियंत्रण के अधीन है? The Saubhagya scheme is under control of which ministry of the central government? बताइए। Ministry of petroleum and natural gas, ministry of finance, ministry of power, ministry of agriculture and farmer welfare. जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए फ्रेंड्स, किन के अंतर्गत है, जल्दी से बता दीजिए किन के अंतर्गत है, किन के अंतर्गत है। तो फ्रेंड्स मिनिस्ट्री ऑफ सौभाग्य जो है फ्रेंड्स ये अंतर्गत है आपके किन के अंतर्गत में, तो ये हैं आपके मिनिस्ट्री ऑफ पावर, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत में। इसका मकसद क्या है, इसका मकसद क्या है फ्रेंड्स, इसका मकसद है कि दो, इसका मकसद होता है फ्रेंड्स कि 2018 तक सभी देशों, देश के सभी घरों में बिजली पहुंचाना था, ठीक है, बिजली पहुंचाना था, ओके, इसका लक्ष्य था। ओके फ्रेंड्स, अब ministry of finance, ministry of finance कौन है, मतलब फाइनेंस मिनिस्टर कौन है हमारी, निर्मला सीतारमन, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़े, Who was the Governor General of Bengal when the permanent settlement was introduced in 1793? बताइए answer. Robert Francis, Warren Hasting, Charles Cornwallis, William Hodges. जल्दी से बताइए फ्रेंड्स कौन थे, कौन थे परमानेंट सेटलमेंट? आपको तो याद ही होगा, परमानेंट सेटलमेंट से तो हमेशा याद रहता है। कौन थे? तो फ्रेंड्स चार्ल्स कॉर्नवालिस थे। कौन थे? Charles Cornwallis. ओके फ्रेंड्स, ठीक है, तो यही थे अस्थायी बंदा-, बंदोबस्त लागू जो फ्रेंड्स हुआ था उस टाइम बंगाल के जो गवर्नर कौन थे, यही भाई साहब थे। ओके फ्रेंड्स, ये बात आप लोग को याद रहेगा कि नहीं याद रहेगा, सो बताइए, ये बात आप लोगों को याद रहेगा कि नहीं रहेगा? बिल्कुल याद रहेगा। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वेब एड्रेस में डोमेन इंडिकेटर प्रत्यय डॉट कॉम का अभिप्राय क्या है? In a web address the domain indicator suffix dot com stands for computer communication, common, commercial. फटाक से बता दीजिए इसका आंसर क्या हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स जिन लोगों का भी आंसर आया है इसका ऑप्शन डी, आप हैं बिल्कुल करेक्ट। क्या है आप हैं बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। वाह वाह कीजिए अपने लिए, वाह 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 कीजिए, ठीक है। अब देखिए ये तो डॉट कॉम का हो गया कमर्शियल, और भी बहुत सारे डोमेन है उसको आप जान के रखिए। जैसे कि आपको आता है ना डॉट गॉव, जी ओ भी होता है, एक और आता है डॉट ई डी यू, देखिए ना ये सब आपका, जैसे डॉट इन, डॉट ओ आर जी आता है कि नहीं आता है, तो इस सबको भी याद रखिए। ओके फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका रहा नेक्स्ट क्वेश्चन ये, जय जवान जय किसान का प्रसिद्ध नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, सरदार पटेल, जयप्रकाश नारायण। फटाक से बता दीजिए आंसर, ये तो बहुत ईजी है, आप लोग तो बता देंगे, जल्दी से बताइए। तो फ्रेंड्स ये दिए थे कौन? Lal Bahadur Shastri. Option number one is correct. कब दिए थे? तो 1965 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो लड़ाई हुआ था उसमें दिए थे, ठीक है फ्रेंड्स, उसमें नारा दिए थे, ठीक है। इन्हीं के टाइम पे फ्रेंड्स, उसके बाद पाकिस्तान के युद्ध के बाद जो है फ्रेंड्स हमारा एक ताशकंद फाइल साइन हुआ था, जो कि लाल बहादुर शास्त्री जी और पाकिस्तान की तरफ से मिनिस्टर थे, उनके बीच में साइन हुआ था ये, ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है। याद रहेगा आप लोग को ये बात, याद रहेगा कि नहीं याद रहेगा? ओके, जयप्रकाश नारायण जी के बारे में पता है कुछ? क्या जान जयप्रकाश नारायण जी कहाँ से बिलोंग करते थे वो आपको बताना है कमेंट में, ठीक है। सरदार पटेल को बिस्मार्क ऑफ इंडिया कहते हैं, ठीक है। इंदिरा गांधी तो आपको पता ही है, क्या थी इंदिरा गांधी? हम्म, लेडी प्राइम मिनिस्टर जो है इंदिरा गांधी थी हमारी फर्स्ट, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। मनुष्य में निम्न में से किसका ऑक्सीजन के प्रति उच्च संबंध है? In human being which of the following has a high affinity to oxygen? Carbon dioxide, haemoglobin, melanin, white blood cell. जल्दी बताइए फ्रेंड्स क्या होगा इसका आंसर, क्या होगा इसका आंसर? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही है, जिनका आंसर आ रहा है ऑप्शन बी हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन की वजह से ही ना फ्रेंड्स हमारे शरीर में खून में पाया जाता है ना हीमोग्लोबिन, कहाँ पाया जाता है? पाया जाता है कि नहीं पाया जाता है? बिल्कुल बताइए, हैं पाया जाता है ना। ओके, अब देखिए हीमोग्लोबिन जो है फ्रेंड्स, हीमोग्लोबिन भी जो है फ्रेंड्स हमारे शरीर में ऑक्सीजन को जो है क्या करता है, इधर से उधर, कहाँ पूरे शरीर के हर पार्ट तक ऑक्सीजन कौन पहुंचाता है? हीमोग्लोबिन का ही काम है, ठीक है। हीमोग्लोबिन का भी काम है पूरे बॉडी पार्ट्स में ऑक्सीजन पहुंचाना, ठीक है। इसीलिए देखिएगा जब हीमोग्लोबिन कम हो जाता है, मापने जो आता है, मापते हैं, जब कम होता है तो उसकी वजह से आपको वीकनेस वगैरह फील होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, फटाफट करेंगे फ्रेंड्स, फटाफट जल्दी। इसरो द्वारा human space flight centre H S F C का उद्घाटन कब किया गया? जून 2018, जून 2019, जनवरी 2019, जनवरी 2018। फटाक से बताइए इसका आंसर, फटाफट बताना है इसका आंसर, फटाक से बताइए क्या होगा इसका आंसर, कब किया गया, कब किया गया भाई, जल्दी से बताइए इसका आंसर।
कब हुआ था? जून। इसरो, इसरो के बारे में फ्रेंड्स आपको हम बहुत अच्छे तरीके से बताए भी हैं। चलिए इसका आंसर बता दीजिए तो समझे कि बहुत अच्छा बात है। बताइए बताइए जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स। कब किया गया था, कब किया गया था भाई, जल्दी बताइए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा। अरे ये देखिए इसका आंसर होगा फ्रेंड्स आपका जन, क्या बोलते हैं जून सॉरी जनवरी 2019 को। कब किया गया था फ्रेंड्स? जर्मन, जनव-, जनवरी 2019 को। अब आपको हम एग्जैक्ट डेट ही बता देते हैं, ये था सी में 30 जनवरी को। कब किया गया था? 30 जनवरी को। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलोर में। कब बना था? 1969 में। ठीक है, अब ये जो एच एफ सी जो है फ्रेंड्स इसका उद्घाटन कहाँ कहाँ किया गया? इसका उद्घाटन भी कहाँ किया गया है? सो आपको बताना है कहाँ पे, कहाँ पे बताना है, या हम बताएं, आप बताएंगे, हम जल्दी बताइए कहाँ पे किया गया था। इसका उत-, जो एच एफ सी जो है फ्रेंड्स, ये जो है ह्यूमन स्पेस सेंटर का उद्घाटन जो है फ्रेंड्स 30 जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को ही किया गया था, 1969 को ही किया गया था। ओके फ्रेंड्स, और आप हमें कमेंट में ये बताइएगा कि ये ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर जो है फ्रेंड्स वो कहाँ पे है। ठीक है, कहाँ पे है, वैसे हम आपको हिंट दे चुके हैं और आपको हम बता दिए हैं अभी। ठीक है, चलिए बताइए, मतलब बता दीजिएगा। ओके, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 23 साल 1802 से 25 तक भारत में कौन रहा जो आम लोगों को रोजमर्रा के जीवन के चित्र परि-, परिदृश्य और दृश्य को चित्रित करता था? George Chinnery, Walter Statesman, William Hodges, Walter Selwyn. जल्दी से बताइए फ्रेंड्स, कौन थे ये भाई साहब, कौन थे? तो ये थे फ्रेंड्स आपके ऑप्शन ए इज करेक्ट. क्या नाम है इनका? जॉर्ज चिन्नरी, जॉर्ज चिन्नरी। ठीक है, इनका जन्म हुआ था कब? 1774 ईस्वी में। ठीक है फ्रेंड्स, लंदन में हुआ था। ये इंडिया में जो है रह के बहुत दिन तक, 23 साल तक रहे और यही जो आपका चित्र परिदृश्य दृश्यों को चित्रित, चित्रित करते थे। ओके फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। W W W W W W W W के लिए इनमें से किस प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है? F T P, S M T P, T C P slash I P, H T T P. बताइए जल्दी से फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका option D, H T T P. H T T P का फुल फॉर्म क्या होता है फ्रेंड्स? एच टी टी पी का आप हमें फुल फॉर्म बताइए, इसका एच टी टी पी का क्या फुल फॉर्म क्या होता है?
क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ठीक है friends, hyper text text hyper text hyper text markup language मत कर दीजिएगा, एच टी एम एल का फुल फॉर्म होता है। ठीक है, hyper text transfer protocol. Okay friends, ठीक है, ठीक है, ये क्या ये फुल फॉर्म सही है कि नहीं है, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं आगे। अच्छा, S T T P, S T T P का यूज क्या किया जाता है, क्यों किया जाता है, सो तो बताइए फ्रेंड्स। इसका उपयोग है दो या दो से अधिक कंप्यूटर को जो है फ्रेंड्स उसके बीच में जो है हाइपर टेक्स्ट जो है ट्रांसफर करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ठीक है, ओके, आगे बढ़ें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, the famous novel Untouchable was written by, प्रसिद्ध उपन्यास उपन्यास अनटचेबल किसके द्वारा लिखित, किसके द्वारा लिखा गया था? R K Narayanan, Mulk Raj Anand, K R Srinivasan Iyengar, M K Ramanujan. जल्दी से बताइए फ्रेंड्स, जल्दी से बताइए। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, मुल्क राज आनंद। कौन हो गए फ्रेंड्स इसके आंसर क्या है? मुल्क राज आनंद भाई साहब जो है, मुल्क राज आनंद जो है, और जो ये बुक लिखा आपका उसका नाम क्या है? अनटचेबिलिटी, अनटचेबल। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए आप मुझे एक बात बताइए कि आर्टिकल में हमारा जो आर्टिकल है, कितना नंबर आर्टिकल में अनटचेबिलिटी के बारे में बोला गया है, वो आर्टिकल आप हमें कहाँ बताएंगे? वो आर्टिकल आप हमें बताएंगे कहाँ पे, कहाँ बताएंगे जल्दी बताइए। वो आर्टिकल आप हमें बताएंगे कमेंट में। कहाँ बताइएगा वो आर्टिकल आप हमें कमेंट में बताइएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है, ये बात समझ में आया कि नहीं आया सो बताइए एक बार। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये रहा आपका, एक मिनट, एक मिनट फ्रेंड्स, ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। इनमें से किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में कॉटन मिलें स्थित हैं और उनमें से अधिकांश कपड़े के बजाय सूत का उत्पादन करती है? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, गोवा। जल्दी बताइए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या हो जाएगा, फटाक से बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, जल्दी बताइए फ्रेंड्स इसका आंसर, जल्दी से बताइए। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका option A, option A is correct. क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। क्या हो जाएगा इसका आंसर फ्रेंड्स? तमिलनाडु। ठीक है, तमिलनाडु। अब देखिए फ्रेंड्स, भारत में सबसे ज़्यादा कॉटन कहाँ पे होता है? वो होता है आपका गुजरात में। कहाँ पे होता है? गुजरात में। ठीक है, और कॉटन के लिए फ्रेंड्स ब्लैक सॉइल जो होता है उस पर कॉटन ज़्यादा होता है, ये भी याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। गोलीय दर्पण का परावर्तक सतह का केंद्र बिंदु क्या कहलाता है? The centre of the reflecting surface of the spherical mirror of a point is called.
Centre of curvature, pole, focus, principal axis. जल्दी से बताइए फ्रेंड्स, इसका आंसर बता दीजिए। आप सभी को पता है इसका आंसर क्या होता है फ्रेंड्स। इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, केंद्र बिंदु क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, मुख्य अक्ष बोलते हैं, ठीक है, मुख्य अक्ष बोलते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, इनमें से किसने अपने साम्राज्य को संगठित एवं मजबूत बनाने के लिए सिंधु घाटी से लेकर बंगाल में स्थित सोनार घाटी तक शाही मतलब रॉयल सड़क का निर्माण करवाया था कराया था, जिसका नाम ब्रिटिश काल के दौरान बदलकर जीटी रोड कर दिया गया। ये फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ठीक है। औरंगजेब, शेरशाह सूरी, बहादुर शाह जफर, आलम शाह। जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर, मजा ही आ जाए। आप लोग इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स, देखिएगा मजा ही आ जाएगा। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा, फटाक से बताइए। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पता नहीं कितने बार पूछा जा चुका और कितने एग्जाम में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो फ्रेंड्स बिल्कुल सही, जिन लोग का आंसर आ रहा है ऑप्शन बी आप हैं बिल्कुल करेक्ट, शेरशाह सूरी। क्या हो जाएगा इसका आंसर, शेरशाह सूरी, ठीक है, शेरशाह सूरी जो है ये करवाए थे, ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है। ये बात समझ में आया, बात समझ में आया, ठीक है, ओके ओके फ्रेंड्स। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, उस विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसे सापेक्षा सापेक्ष सापेक्षता के सिद्धांत थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के लिए जाना जाता है। Thomas Alva Edison, Christian Barnard, Albert Einstein, John Dalton Dalton John Dalton. जल्दी से बताइए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा इसका आंसर। बिल्कुल सही, जिन लोगों का आंसर आ रहा है क्या, एकदम हंसते खेलते जिन लोगों का भी आंसर आ रहा है ऑप्शन सी आप हैं बिल्कुल करेक्ट, अल्बर्ट आइंस्टीन, ठीक है फ्रेंड्स। इनको थ्योरी ऑफ रिलेटिविटीज का सिद्धांत जो है फ्रेंड्स यही दिए थे। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये थे आपके आज के 25 क्वेश्चन। ओके, आशा करते हैं आपको सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक है फ्रेंड्स। सेशन को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, ठीक है। कमेंट में जरूर बताया कीजिए फ्रेंड्स सेशन कैसा लगता है आप लोगों को, ठीक है। और जो क्वेश्चन आप लोग से कमेंट में पूछते हैं आंसर देने के लिए, उसका आंसर आप लोग बहुत कम बच्चे देखते हैं, बहुत कम देखें देखें डिनाइजर सॉरी डिजाइनर बोल रहे हैं, डिजाइनर जी देते हैं, रक्षा जी देती हैं, और लोग क्यों नहीं देते हैं फ्रेंड्स। आप सभी आंसर दिया कीजिए और क्लास सेशन के बारे में बताइए सेशन आपको कैसा लगता है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए इसी के साथ फ्रेंड्स इस सेशन को समाप्त करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स जो भी ELECTRICAL वाले बच्चे हैं, जिन लोगों का ब्रांच ELECTRICAL है, ठीक है, TECHNICAL जो भी AE का JE का प्रिपरेशन कर रहे हैं, RRB JE, SSC JE, ठीक है, स्टेट AE, स्टेट JE जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं फ्रेंड्स, आप सभी के लिए बहुत जल्द फिर से एक और हमारी TECHNICAL की फैकल्टी आप लोगों के साथ जुड़ने वाली है, ठीक है। आप लोग को उनका उस वीडियो देख ही लिए होंगे, वो अब उन्होंने अपना अनाउंसमेंट कर दिया है कि जुड़ रही हैं हमारे साथ, ठीक है। नाम है उनका मुकेश मैम। फ्रेंड्स बहुत ही वेल एक्सपीरियंस टीचर हैं वो, ठीक है। फैकल्टी पहले भी बहुत अच्छे थे, बहुत सारे जगहों पे उनका एक्सपीरियंस भी है पढ़ाने का, अच्छा अच्छा खासा AE JE के बच्चों के लिए बहुत पढ़ाई है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोगों को बस क्या करना है, एकदम जुड़ना है। ओके फ्रेंड्स, एकदम जुड़ना है उस सेशन में। मैम बहुत जल्द ही आप लोग के लिए सेशन लेकर आने वाली हैं, वो आपको डिटेल्स में बता दिया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स इसी के साथ सेशन को समाप्त करते हैं। एक बार ज़रूर लाइक करके जाए, लाइक करते हुए जाना है आपको सेशन को, ठीक है फ्रेंड्स, शेयर करते हुए जाना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं कल इसी टाइम पे, तब तक के लिए फ्रेंड्स क्या बाय बाय, टेक केयर, मस्त रहिए, खुश रहिए, लेकिन एक चीज़ क्या हमेशा होना चाहिए, वो होना चाहिए पढ़ाई आपका। ओके फ्रेंड्स, चलिए बाय फ्रेंड्स।